चेप्टर 6 जोग्रफी का नेक्स्ट कोश्चन है पॉपुलेशन डेंसिटी इस हाई इन गंगा प्लेंस तो बोल रहा है कि गंगा प्लेंसे पॉपुलेशन बहुत जादा रहती है या काफी अच्छी काईसी पॉपुलेशन रह रही है ऐसा क्यों है देखाए गंगा प्लेंसे प्लेंस रीजन लोकेटेड इन नौर्थन पार्ट आफ नदन पार्ट आफ इंडिया तो बाई जो गंगा प्लेंसे वो कैसा रीजन है वो एकदम प्लेंसे तो गंगा प्लेंसे वो कैसा रीजन है यह न प्लेइन रीजन है ठीक है और एक है पर इंडिया के नॉर्थ पार्ट में तो गंगा प्लेइन इस ब्लेइन लोकेट इन अधन पार्ट अफ इंडिया गंगा प्लेइन is blessed with moderate amount of rainfall तो एक तो यह प्लेइन रीजन है ऐसा प्लेइन है पूरा और दूसरा यहाँ पर जो rainfall is moderate moderate Daisuke aydang तो गंगा प्लेम क्या एक प्लेम रीजन है पहारी नहीं है बेरीजन है Ganga Plain में और क्या है moderate rainfall है, fertile soil है और mild climate है अब गंगा प्लेन में agriculture भी है industry है, trade है, transport facilities are well developed in the region तो भाई गंगा प्लेन में agriculture अच्छा develop है, industry है trade है, transport facility है सब अच्छे से develop है, इसलिए population जो है गंगा प्लेन में काफी ज़्यादा रहती है, क्यों रहती है, क्योंकि भाई agriculture है, industry है, trade है transport है, trade मतलब business जब ये सब चीज है import export है, trade मतलब import export ही मान लो, जब ये सब चीज है वहाँ पे industry, agriculture है, तो लोग वहाँ पे जाहिर है, वहाँ पे रहेंगे ही रहेंगे ठीक है, तो ये भी answer बहुत मुश्किल नहीं है, एक बाई revise कर लो क्यों population रह रही है इतना क्योंकि एक तो ये plane region है यहाँ पे moderate अच्छी, medium rainfall है soil अच्छा है, fertile है, mild climate है यहाँ पे agriculture है, industry है trade है, transport facility है ये सब यहाँ पे, इसलिए यहाँ पे population की density अच्छी खासी है एक बाई इसको read कर लेना और answer लिखा करो answer नहीं लिखोगे, तो board exam में उतने अच्छे marks नहीं मिलते हैं क्योंकि practice करना पड़ता है ठीक, एक बाई रीड कर लेना